नमस्कार दोस्तों, मौसम की ताज़ा अपडेट में आपका स्वागत है। दोस्तों अभी अभी बड़ी खबर लेकर के आ रही है rajasthan mausam vibhag के अनुसार कि मौसम में बहुत ही बदलाव आ चुका है और पश्चिम विक्षोभ के चलते हुए मौसम में जो अलर्ट हो चुका है और कई जिलों में भारी बारिश के साथ साथ ओले ओलावृष्टि और भयंकर सर्दी बढ़ने की संभावना बताई जा रही है। तो जान लेते हैं मौसम विभाग के मुताबिक कि पाँच, छः और सात इन तीनों डेटों में मौसम किस प्रकार रहने वाला है। तो 5 जनवरी की बात करें दोस्तों, सुबह से ही मौसम में जो अलर्ट रहने वाला है कुछ जिलों में और कुछ जिलों में मध्यम व भारी बारिश देखने को मिलेगी। जबकि दोस्तों 6 जनवरी की बात करें तो दोस्तों मौसम में बहुत ही बदलाव आने वाला है, यानी भयंकर सर्दी के साथ साथ घना कोहरा छा सकता है और मौसम में जो आंशिक रूप से कुछ जिलों में छाने वाले हैं। जबकि 7 जनवरी को मौसम में जो फिर से अलर्ट रहने वाला है और ख़तरनाक बारिश देखने को मिल सकती है। तो जानेंगे मौसम विभाग के मुताबिक जिले बाय जिले। इससे पहले आप इस चैनल पर पहली बार आए, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। चलिए मौसम विभाग के मुताबिक जान लेते हैं।
दोस्तों बात कर लेते हैं इंडियन मेट्रोलॉजी डिपार्टमेंट यानी भारतीय मौसम विभाग के अनुसार जान लेते हैं कि मौसम में जो किस प्रकार बना हुआ है और किन किन जिलों में वार्निंग दे रखी है। तो बात करेंगे दोस्तों हम मौसम विभाग के मुताबिक कि पाँच, छः और सात इन तीनों डेटों में ही मौसम है जो किस प्रकार रहने वाला है, यानी मौसम में बदलाव आ चुका है दोस्तों, यानी हल्की व मध्यम बारिश की संभावना बताई जा रही है, जबकि कुछ जिलों में ओलावृष्टि भी देखने को मिल सकती है। तो जान लेते हैं कि मौसम का प्रकोप है जो किन किन जिलों में देखने को मिल सकता है। तो दोस्तों राजस्थान की बात कर लेते हैं हम। तो राजस्थान में दोस्तों संपूर्ण राजस्थान में येलो अलर्ट जारी कर दिया गया है 5 जनवरी को, यानी 5 जनवरी 2022 की बात कर रहे हैं दोस्तों, 5 जनवरी को संपूर्ण राजस्थान में ही येलो अलर्ट जारी कर रखा है। लेकिन दोस्तों इन जिलों में ज़्यादा अलर्ट रहने वाला है मौसम, जैसे भरतपुर संभाग और जयपुर संभाग, इधर से दोस्तों बीकानेर संभाग के कुछ जिले हैं। पहले पश्चिम राजस्थान की बात करें दोस्तों, हनुमानगढ़, श्री गंगानगर और इधर से चूरू, नागौर, ये जिले दोस्तों ये जिले अलर्ट रहने वाले हैं, यानी इन जिलों में हल्की व मध्यम बारिश देखने को मिल सकती है और ओले ओलावृष्टि की संभावना भी बताई जा रही है दोस्तों। क्योंकि दोस्तों हरियाणा राज्य की बात कर लेते हैं, हरियाणा में ऑरेंज अलर्ट जारी कर रखा है और इनमें मौसम है जो इन जिलों में भी अलर्ट रहने वाला है, यानी पश्चिमी राजस्थान के इन जिलों में। जबकि दोस्तों इसका असर है जो झुंझुनू, सीकर, अलवर, भरतपुर, जयपुर, दौसा और अजमेर, इन जिलों में मौसम है जो अलर्ट रहेगा, यानी सुबह से ही मौसम है जो आंशिक रूप से बादल छाएंगे और हल्की व मध्यम बारिश देखने को मिलेगी, जबकि कुछ जिलों में ओले ओलावृष्टि भी देखने को मिल सकती है। अगर पश्चिमी राजस्थान की जोधपुर संभाग की बात करें दोस्तों, जोधपुर, जालौर, बाड़मेर, इन जिलों की बात करें दोस्तों, इन जिलों में हल्की बूंदाबांदी देखने को मिल सकती है। वैसे मौसम बिल्कुल साफ भी रह सकता है। अब बात कर लेते हैं कोटा संभाग और उदयपुर संभाग की। तो कोटा संभाग में हल्की मध्यम बारिश की संभावना बताई जा रही है। वैसे मौसम है जो आंशिक रूप से बादल सुबह से ही छा सकते हैं और कुछ जिलों में ही बारिश देखने को मिलेगी कोटा संभाग व उदयपुर संभाग में। अब बात कर लेते हैं अगर दोस्तों बात करें कि 6 जनवरी का जो मौसम है जो किस प्रकार रहने वाला है, तो 6 जनवरी को दोस्तों मौसम में बहुत ही बदलाव आ चुका है, यानी संपूर्ण राजस्थान में ही ऑरेंज अलर्ट जारी कर दिया गया है, यानी हल्की मध्यम बारिश भी देखने को मिल सकती है। क्योंकि दोस्तों मौसम है जो आंशिक रूप से बादल छाएंगे, कुछ जिलों में मौसम साफ भी रह सकता है। लेकिन दोस्तों बात कर लेते हैं हम इधर से अलवर और दौसा, जयपुर, सवाई माधोपुर, कोटा, बारां, बूंदी, झालावाड़ और चित्तौड़गढ़, भीलवाड़ा आदि जिले दोस्तों इन जिलों में हल्की मध्यम बारिश भी देखने को मिल सकती है, यानी पूर्वी राजस्थान में आंशिक रूप से बादल छाएंगे 6 जनवरी को। अगर बात करें दोस्तों हम पूर्वी पश्चिमी राजस्थान की, तो पश्चिमी राजस्थान में जोधपुर संभाग और बीकानेर संभाग में हल्की मध्यम बारिश भी देखने को मिल सकती है। वैसे मौसम है जो पश्चिमी राजस्थान में हल्की मध्यम बारिश की संभावना बताई जा रही है। कुछ ही जिलों में आंशिक रूप से बादल छाएंगे और घना कोहरा भी छा सकता है दोस्तों, और सर्दी बढ़ने की संभावना बताई जा रही है। तो दोस्तों बात कर लेते हैं अब कि 7 जनवरी की जो स्थिति है जो किस प्रकार रहने वाली है। तो दोस्तों 7 जनवरी को भी मौसम में बहुत ही बदलाव आ चुका है, यानी येलो अलर्ट जारी कर दी गया है, यानी हल्की व मध्यम बारिश की संभावना बताई जा रही है 7 जनवरी को भी। तो जान लेते हैं 7 जनवरी को मौसम है जो इन जिलों में अलर्ट रहने वाला है, यानी कोटा संभाग और उदयपुर संभाग में अति भारी बारिश की संभावना बताई जा रही है। जबकि दोस्तों जोधपुर संभाग में भी कुछ जिलों में हल्की मध्यम बारिश देखने को मिलेगी। बीकानेर संभाग के कुछ जिले हैं, जैसे बात कर लेते हैं हनुमानगढ़, श्री गंगानगर, इधर से चूरू, इन जिलों में मौसम अलर्ट रह सकता है। अलवर, भरतपुर, जयपुर, अजमेर, टोंक, दौसा आदि जिलों में भी आंशिक रूप से बादल छा सकते हैं और हल्की मध्यम बारिश भी देखने को मिल सकती है और भयंकर सर्दी बढ़ने की संभावना बताई जा रही है। अगर मौसम विभाग के अनुसार कोई भी न्यूज अपडेटिंग आएगी तो हम आपको तुरंत अवगत कराएंगे इस चैनल के माध्यम।